आज हम एक बार फिर मन की बात के लिए एक साथ जुड रहे हैं। दो दिन बार दिसंबर का महिना भी शुरू हो रहा है। और दिसंबर आते ही साइकलोजी के लिए हम ऐसा ही लगता है कि चलिए बैस साल पुरा हो गया। ये साल का आखरी महिना है और नए साल के लिए ताने बाने बुनना शुरू कर देते हैं इसी महिने Navy Day और Armed Forces Flag Day भी देश मनाता है हम सब को मालूम है 16 दिसम्मर को 1971 के युद्धिका स्वर्णिम जेनती वर्ष भी देश मना रहा है मैं सभी अवसरों पर देश के सुरक्षा बलों का स्मरन करता हूँ हमारे वीरों का स्मरन करता हूँ और विशे सुप से ऐसे वीरों को जन्म देने वाली वीर माताओं का स्मरन करता हूँ हमेशा की तरह इस बार भी मुझे नमो एप पर माई गौव पर आप सब के ढेल सारे सुजहाव भी मिले हैं आप लोगों ने मुझे अपने परिवार का एक हिस्सा मानते हुए अपने जीवन के सुखदूग भी साजा किये हैं इसमें बहुत सारे नवजवान भी हैं चात्र चात्राएं हैं मुझे वाकई भहुत अच्छा लगता है कि मन की बात का हमारा ये परिवार निरंतर बड़ातव हो ही रहा है मन से भी जुड रहा है और मकसद से भी जुड रहा है और हमारे गहरे होते रिष्टे हमारे भीतर निरंतर सकारात्मक्ता का एक प्रभा प्रभाहित कर रहे हैं मेरे प्यारे देश्वासियों मुझे सीतापूर के ओजस्वी ने लिखा है कि अमरित महोत्सव से जूरी चर्चा हैं उन्हें खूब पसंदा रही हैं वो अपने दोस्तों के साथ मन की बात सुनते हैं और स्वाधिन्ता संगराम के बारे में काफी कुछ जानने का सीखने का लगातार प्यास कर रहे हैं साथियों अमरित महोत्सव सीखने के साथ ही हमें देश के लिए कुछ करने के भी प्रेड़ा देता है और अब तो देश भर में आम लोग हो या सरकारे हैं पंचायत से लेकर के पार्लामेंट तक अमरित महोत्सव की गुंज है और लगातार इस महोत्सव से जुड़े कारकमों का सिलसिला चल रहा है ऐसा ही एक रोचक प्रोग्रेम पिछले दिन दिल्ली में हुआ आजादी की कहानी बच्चों की जुबानी कारकम में बच्चों ने स्वाधिनता संग्राम से जुड़ी गाथाओं को पूरे मनोभाव से प्रस्थूत किया खास बात ये भी रही कि इसमें भारत के साथ ही नेपाल, मौरिशस, तंजानिया, न्यूजिलेंड और फीजी के स्टूडेंस में शामिल हुए हमारे देश का महारत्न ओएंजिसी, ओएंजिसी भी कुछ अलग तरीके से मृत्म होसा मना रहा है ओएंजिसी इन दिनों ओएलफिल्ट्स में अपने स्टूडेंस के लिए स्टडी तूर का आयोजन कर रहा है इन तूर्स में युवाओं को ओएंजिसी के ओएलफिल्ट अपरिशन्स की जानकारी दी जा रही है उद्देश ये कि हमारे उभरते इंजिनियर राष्ट निर्मान के प्रयासों में पुरे जोस और जुनून के साथ हाथ बटा सके साथियों आजहादी में अपने जन जातिय समुधाय के योगदान को देखते हुए देश ने जन जातिय गवरोव सप्तावी मनाया है देश के अलग-अलग हिस्सों में इससे जुड़े कारकम भी हुए अंडबार, निकोबार, द्विप्समों में जारवा और ओंगे मिनियेचर राइटर रामकुमार जोसी जी ने भी किया है, उन्होंने पोस्टे स्टेम पर ही, यानि इतने छोटे से पोस्टे स्टेम पर नेता जी सुभाचंदर भोष और पुर्व प्रधान मंतरी लाजबागरु सास्त्री जी के अनोखे स्कैच बनाए हैं हिंदी में लिखे राम शब्दपर उन्होंने स्कैच तैयार किये, जिसमें संख्षेप में दोनों मापुरोषों की जीविनी को भी उकेरा गया है मत्य प्रधेश के कटनी से भी कुछ साथियों ने एक यादगार दास्तान गोई कारकम की जानकारी दिये इसमें रानी दुर्गावती के अदम्य साहस और बरिधान की यादे ताजा की गई हैं ऐसा ही एक कारकम काशी में हुआ गोश्वामी तुलसिदास, संत कबीर, संत रहिदास, भारतें दुहर्चंद्र, मुन्सि प्रेमचन और जैसंकर प्रसाज जैसे महान विभूत्यों के सम्मान में तीन दिनों के महोत्सों का आयोजन किया गया अलग-अलग कालखन में इन सभी की देश की जन जागरूत में बहुत बड़ी भूमिका रही है आपको ध्यान होगा मन की बात के पिछले एपिसोर्स के दोरान मैंने तीन प्रतियोगीताओं का उलेक किया था कॉम्पूटिशन की बात कही थी एक देशभक्ती के गीत लिखना देशभक्ती से जुड़ी आजादी के अंदोलन से जुड़ी गटनाओं की रंगोली बनाना और हमारे बच्चों के मन में भव्य भारत के सपने जगाने वाली लोरी लिखी जाए मुझे आशा है इन प्रतियोगीताओं के लिए भी आप जुरूर एंट्री भी भेज चुके होंगे योजना भी बना चुके होंगे और अपने साथियों से चर्चा भी कर चुके होंगे मुझे आशा है बढ़ चड़ करके हिंदुस्तान के हर कोने में इस कारकम को आप जुरूर आगे बढ़ाएंगे मेरे पैरे देश्वासियों इस चर्चा से अब मैं आपको सीधे वरंदावन लेकर चलता हूँ वरंदावन के बारे में कहा जाता है कि ये भगवान के प्रेम का प्रत्यक्ष स्वरूफ है हमारे संतों ने भी कहा है यह आसा धरी चित में कहत जथा मति मोर वरंदावन सुख रंग कव काहून पायो और यानि वरंदावन के महेमा हम सब अपने अपने सामर्थ के हिसाब से कहते जरूर है लेकिन वरंदावन का जो सूख है यहां का जो रस है उसका अंत कोई नहीं पा सकता वो तो असीम है तभी तो वरंदावन दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करता रहा है इसकी छाप आपको दुनिया के कोने कोने में मिल जाएगी पस्चीमी अस्टेलिया में एक शहर है पर्थ क्रिकेट प्रेमी लोग इस जगह से भली भाती परिचीत होंगे क्योंकि पर्थ में अक्सर क्रिकेट मैच होते रहते हैं पर्थ में एक सेक्रेड इंडिया गैलेरी इस नाम से एक आर्ट गैलेरी भी है यह गैलेरी स्वान बेली के एक खुब सुरत ख्षेतर में बनाई गई है और यह आउस्टेलिया की एक निवासी जगत तारेनी दासी जी के प्रयासों का नतीजा है जगत्तारणी जी बैसे तो है उस्ट्रेलिया की, जन्म भी वहीं हुआ, लालन पालन भी वहीं हुआ, लेकिन तेरा साल से भी अधिक समय वरंदामन में आकर के उन्होंने बिताया उनका कहना है कि फिर आस्ट्रेलिया लोड तो गई, अपने देश वापिस तो गई, लेकिन वो कभी भी वरंदामन को भूल नहीं पाई, इसलिए उन्होंने वरंदामन और उसका अध्यात्मिक भाव से जोडने के लिए आस्ट्रेलिया में भी वरंदामन खड़ा कर दिया, अ आउसर मिलता है, उन्हें भारत के सरवाधिक प्रसिद्ध तिर्थस्तलों, वरंदामन, नवादवीब और जगनातपुरी की परंपरा और संस्कृति की जड़क देखने को मिलती है, यहां पर भगवान कृष्ण के जीवन से जुड़ी कई कलाकृतिया भी प्रतसित की गई एक कलाकृति ऐसी भी है, जिसमें भगवान कृष्ण ने गोवर्धन परवत को अपनी छोटी उंगली पर उठा रखा है, जिसके नीचे वरंदामन के लोग आहिस्त्राई लिए हुए है, जगत्तारेणी जी का यह अधिभूत प्रयास वाकई हमें कृष्ण भक्ति की शक् अर्थ में बने बुरंदावन के विशे में बात कर रहा था, ये भी एक दिल्चस्प इतिहास है कि ऑस्ट्रेलिया का एक रिस्ता हमारे बुंदेल खंड के जांसी से भी है, दरसल जांसी की रानी लक्ष्मिबाई, जब इस्ट इंडिया कंपनी के खिलाब कानूनी लड़ा लड़ रही थी, तो उनके वकील थे जॉन लेंग, जॉन लेंग मूल रूप से ऑस्ट्रेलिया के ही रहने वाले थे, भारत में रहकर उन्होंने रानी लक्ष्मिबाई का मुकदमा लड़ा था, हमारे स्वतंतरता संग्राम में जांसी और बुंदेल खंड का कितना बड़ा योगदान है, यह हम सब जानते हैं, यहां रानी लक्ष्मिबाई और जलकारी बाई जैसी विरांगनाय भी हुई, और मेजर ध्यानचन जैसे खेल रत्न भी इस खेत्र ने देश को दिये हैं, साथियों, वीर्ता केवल युद्दे के मैदान में ही दिखाई जाए, ऐसा जर शेत्र में अनेकों कार्य सिद्ध होने लगते हैं, मुझे ऐसी ही विर्ता के बारे में स्रीमती जोथना ने चिठी लिक कर बताया है, जालोन में एक पारंपारिक नदी थी, नून नदी, नून यहां के किसानों के लिए पानी का प्रमुक स्रोध हुआ करती थी, लेकि धीर नून नदी लुपत होने की कघार पर पहुँच गई, जो थोड़ा बहुत अस्तीत्व इस नदी का बचा था, उसमें वो नाले में तब्दील हो रही थी, इसे किसानों के लिए सिचाय का भी संकट खड़ा हो गया था, जालोन के लोगों ने इस थित्य को बदलने का बिड मैदान से जुड़े, यहां के पंचायतों ने ग्रामिनों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया, और आज इतने कम समय में और बहुत कम लागत में यह नदी फिर से जीवित हो गई है, कि इतने ही किसानों को इसका फाइदा हो रहा है, युद्दे के मैदान से अलग विर्ता क यह उधारन हमारे देश वाच्यों के संकल्व सक्ति को दिखाता है, और यह भी बताता है कि अगर हम ठान ले, तो कुछ भी असंभव नहीं है, और तभी तो मैं कहता हूँ, सब का प्रयास, मेरे प्यारे देश वाच्यों, जब हम प्रकुरूती का सवरक्षन करते हैं, तो बरले में प्रकुरूती हमें भी सवरक्षन और सुरक्षा देती हैं, इस बात को हम अपने नीजी जिवन में पर अनुभव करते हैं, और ऐसा ही एक उधारन, तमिलनाडू के लोगों ने व्यापक्स तरपर प्रस्तूत किया है, यह उधारन है, तमिलनाडू के तुतुकु प्रकुरूती में भी कई छोटे आइलेंड और टापू ऐसे थे, जिनके समुद्र में डूबने का खत्रा बढ़ रहा था, यहां के लोगों ने और विशेशक्यों ने इस प्रकुरूतिक आपदा का बचाओ, प्रकुरूती के जरिये ही खो जा, यह लोग अब इन टापू प्रकुरूती से हमारे लिए खत्रा तभी पैदा होता है, जब हम उसके संतुलन को बिगारते हैं या उसकी पवित्रता नश्ट करते हैं, प्रकुरूती मा की तरफ हमारा पालन भी करती हैं, और हमारी दुनिया में नएने रंग भी भरती हैं, अभी मैं सोशल मीडिया पर देख रहा था, मेगाले में एक फ्राइंग बोर्ड की तस्वीर खुब बाइरल हो रही है, पहली ही नजर ये तस्वीर हमें आकरसित करती हैं, आप में सभी जादाता लोगों ने इसे ओनलाइन जिरूर देखा होगा, हवा में तैरती इस नाव को जब हम करीब से देखते ह तब हमें पता करता है कि ये तो नदी के पानी में चल रही है, नदी का पानी इतना साफ है कि हमें उसकी तलहटी दिखती हैं और नाव हवा में तैरती सी लगने लग जाती हैं, हमारे देश में अनेक राज्य हैं, अनेक शेत्र हैं, जहांके लोगों ने अपनी प्रकृतिक विरासत के रंगों को संजो कर रखा है, इन लोगों ने प्रकृति के साथ मिलकर रहने की जीवन शैली आज भी जीवित रखी है, कि हम सब के लिए भी प्रेना है, हमारे आसपास जो भी प्राकृतिक सहुसादन है, हम उन्हें बचाएं, उन्हें फिर से उनका असली रूप ल आती हैं, बजट खर्च करती हैं, समय पर परियोजनाओं को पूरा करती हैं, तो लोगों को लगता है कि वो काम कर रही है, लेकिन सरकार के अनेक कारियों में, विकास के अनेक योजनाओं के बीच, मानविये समवेदनाओं से जुड़ी बाते हमेशा एक अलग सुख देती ह सरकार के प्रयासों से, सरकार की योजनाओं से, कैसे कोई जीवन बढ़ला, उस बढ़ले हुई जीवन का अनुभव क्या है, जब यह सुनते हैं, तो हम भी समवेदनाओं से भर जाते हैं, यह मन को संतोज भी देता है, और उसी योजना को लोगों तक पहुँचाने की प्र ऐसे साथे भी जूड रहे हैं, जो अपने होंसलों से, एक नया जीवन जीत कराये हैं, इन्होंने आईश्मन भारत योजना की मदद से, अपना इलाज कराया, और एक नई जिन्दगी की शुरुवात की हैं, हमारे पहले साथी हैं, राजेश कुमार प्रजाबती, जीने राजेश जी से बात करते हैं, राजेश जी नमस्ते, नमस्ते साथ, नमस्ते, आपकी राजेश जी मिमारी क्या थी, फिर किसी डॉक्टर के पास गए होंगे, मुझे जड़ा समझाईए, स्थानी डॉक्टर ने कहा होगा, फिर किसी और डॉक्टर के पास गए होंगे, फिर मैंने डाक्टर को दिखाया, डाक्टर मुने पहले तो बता हो सकता बेटा तुम्हारे एसिट होगी, तो मैंने काफी दिन एसिट की दवाई कराई, उससे जब मुझे फाइदा नहीं हुआ फिर डाक्टर कपूर को दिखाया, तो उन्होंने का बेटा तुम्हारे जो लच्छ पाइब निए इन्जुग्राफिश प्ताकिज उन्हें पाइब गूंड अपेसे पाइब पर आपूरत हैं, उन्हें काया किसमेर कितना खर्चाि आएगा है। पैसे में धन्वाद करूँ आपके परिवार में पिता जी को या किसी माता जी को या इस प्रकार का पहले रहा है कि यह आईश्मान कार्ड बारत सरकार या कार्ड देती है गरीबों के लिए एक बहुत बड़ी योजना है तो यह आपको पता कैसे चला अच्छा कार्ड नहीं होता तो आपको कितना खर्चा बोला ता रोक्तर ने? तो राजेश्च जी आपको अभी संतोस है तब यह ठीक है? राजेश्च जी आप मुझे सत्ता में रहने के शुपकावना मत दीजिए मैं आज भी सत्ता में नहीं हूँ और भविश में भी सत्ता में जाना नहीं चाहता हूँ मैं जिर्फ सेवा में रहना चाहता हूँ मेरे लिए ये पद, ये प्रधान मंत्री, ये सारी चीजे ये सत्ता के लिए है ही नहीं भाई सेवा के लिए है सेवा ही तो चाहिए हम लोगों को और क्या? देखिए गरीबों के लिए ये आयुश्मान भारत योजना ये अपने आप में ये सार बहुत बढ़िया चीज है लेकिन देखिए राजेज जी आप हमारे काम कीजिए करेंगे? जी बिल्कुल करेंगे सार्ब देखिए होता क्या है कि लोगों को इसका पता नहीं होता है आप एक जिम्मेबारी निभाईए ऐसे जितने गरीब परिवार है आपके आसपास उनको अपनी ये कैसे आपको लाब हुआ? कैसे मदद मिली? ये बताईए बिल्कुल बताईए सार्ब और उनको कहिए कि बेबी ऐसा काड बनवाले है ताकि परिवार में पता नहीं कब क्या मुसिबत आ जाए और आज गरीब दवाई के कारण परेशान रहे ये तो ठीक नहीं है अब पैसों के कारण वो दवाई न ले या बिमारी का उपाई न करे तो ये भी बड़ी किंता का विशा है और गरीब को तो क्या होता है जैसे आपको ये हार्ट का ट्रॉबले हुआ तो कितने महिने तक आप काम ही नहीं कर पाए होंगे आप तो दस कदम नहीं चलबाते थे जीना नहीं चलबाते थे सर्व बस तो आप राजेश जी मेरे एक अच्छे साथी बनके जितने गरीबों को आप ये आईश्मान भारत योजना के समझ में समझा सकते हैं वैसे बिमार लोगों की मदद कर सकते हैं देखिए आपको भी संतोस होगा और मुझे बहुत खुशी होगी चलिए राजेश जी की तबियत तो ठीक हुई लेकिन राजेश जी ने सेंकड़ों लोगों की तबियर ठीक करवा दी ये आयुश्मान भारत योजना ये गरीबों के लिए है, मद्दिमबर के लिए है, सामान्ने परिवारों के लिए है, तो गर-गर इस बात को पहुचाएंगे आप चलिए राजेज जी, आप अपने आपको स्वस्त रखिए, थोड़ी शरीर की चिंता करिए, बच्चों की चिंता कीजिए, और बहुत प्रजेती जी, मेरी बहुत शुब कामना है आपको साथियों, हमने राजेज जी की बाते सुनी, आईए, अब हमारे साथ सुख देवी जी जूड रही है, गुटनों की समस्या ने उन्हें बहुत परिशान कर दिया था, आईए, हम सुख देवी जी से पहले उनके दुप की बात सुनते हैं, और फिर सुख कैसे आया, वो समझ सुख देवी जी, नमस्ते, आप कहां से बोल रही हैं? Downed class कहां पढ़ता है ये? मत्रा में मत्रा में? फिर तो स्ुख देवी जी, आपको नमस्ते भी कहना है, और साथ साथ रादे रादे भी कहना होगा? हاں, रादे रादे अच्छा हमें सुना के आपको तकलिफ हुई थी आपका कोई ऑपरेशन हुआ ज़रा बताएंगे क्या बात है हाँ मेरा गुटना खराब हो गया सा तो ऑपरेशन हुगा है मेरा गया ओप्स्टल में आपके आयो कितनी है सुखदेवी जी अमर 40 साल चालिस साल और सुखदेव नाम और सुखदेवी को बीमारी हो गई बीमारी तो मुझे 15-16 साल लग गई अरे बापरे इतनी छोटी है यूँ में घुटने आपके खराब हो गए तो सुखदेव जी आपरेशन का विचार कैसे आया उसके पैसों का क्या परबंद किया कैसे बनाए इस तब मैंने आसमान कार्ड से अलाज करवाया है तो आपको आईशमान कार्ड मिल गया था और आईशमान कार्ड से गरीबों को मुफट में उपचार होता है पता था अच्छा डॉक्टर ने पहले अगर कार्ड नहोता तो कितना खर्चा बताते थे दाई लाग रुपे तीन लाग रुपे छे साथ सान से परी हूं खाट में जे केती थी ये बगवान मुझे ले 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 तो मुझे नहीं जीना भुलकुल उठा बैठा नहीं जाते बच्चे बैठाते ले तो अभी आपका गुटना पहले से अच्छा हुआ है तो मतलब आईश्वान भारत का कार्ड आपको सच्मिज में आईश्वान बना दिया तब तो बच्चों को भी आनन दाता होगा देखे हमारे जीवन में सबसे बड़ा सुख हमारा स्वास्ती होता है ये सुखी जीवन सबको मिले यही आईश्वान भारत की भावना है चलिए सुखी देवी जी मेरी आपको बहुत बहुत सुख कामना है फिर से एक बार आपको रादे रादे मेरे पैरे देश्वास्यों युवाओं से समरुद हर देश में तीन चीजे बहुत माइने रखती है और वही तो कभी-कभी युवा की सच्ची पहचान बन जाती है पहली चीज है आईडियाज और इनोवेशन दूसरी है जोखिम लेने का जज़बा और तीसरी है केंडू स्पिरिट यानि किसी भी काम को पुरा करने की जिद चाहे परिस्तित्या कितनी भी विप्रिक्योणा हो जब ये तीनों चीजें आपस में मिलती है तो अभुत पूर्व प्रणाम मिलते हैं चमतकार हो जाते हैं आज कल हम चारों तरब सुनते हैं स्टार्ट अप, स्टार्ट अप, स्टार्ट अप सब्सक्राइब कर रहा है यह चेत्र बहुत तेज रप्तार से आगे बढ़ रहा है यहां तक कि देश के छोटे-छोटे शहरों में भी स्टार्ट आप के पहुँच बढ़ी है आज कल यूनिकॉन शब्द खूब चर्चा में है आप सबने इसके बार में सुना होगा यूनिकॉन एक ऐसा स्टार्ट अप होता है जिसका वैल्यूएशन कम से कम एक बिलियन डॉर्डर होता है यहाने करीब करीब साथ हजार करोड रुप्य से जादा साथियों साल 2015 तक देश में बमुश्किल नव या दस यूनिकॉन हुआ करते थे आपको यह जानकर बेहत खुशी होगी कि अब यूनिकॉन की दुनिया में भी भारत तेज उडान भर रहा है एक रिपोर्ट के मुताबिक इसी साल एक बड़ा बड़लावाया है सिर्फ दस महिनों में ही भारत में हर दस दिन में एक यूनिकॉन बना है यह इसलिए भी बड़ी बात है क्योंकि हमारे यूहाओं ने यह सफलता कोरोना महामारी के बीच हासिल की है आज भारत में सत्तर से अधिक यूनिकॉन हो चुके हैं याने सत्तर से अधिक स्टार्ट अप ऐसे हैं जो एक बिलियन से जाधा के वैल्यूएशन को पार कर गए हैं साथियों स्टार्ट अप की सफलता के कारण हर किसे का उस पर ध्यान गया है और जिस प्रकार से देश से विदेश से निवेशों कों से उसे समर्थन मिल रहा है शायद कुछ साल पहले उसके कोई कलपना भी नहीं कर सकता था साथियों स्टार्ट अप्स के जर्ये भारतिय युवा ग्लोबल प्रॉब्लम्स के समाधान में भी अपना योगदान दे रहे हैं आज हम एक युवा मयूर पाटिल से बात करेंगे उन्होंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर पॉलिशन की प्रॉब्लम का सॉलुशन देने का प्रयास किया है मयूर जी नमस्ते नमस्ते सर जी आप कैसे हैं बस बढ़िया सर आप कैसे हो मैं बहुत पसंद हूँ, अच्छा मुझे बताईए कि आज आप कुछ स्टार्ट अप की दुनिया में हैं, और बेस्ट में से बेस्ट भी कर रहे हैं, एनवार्मेंट का भी कर रहे हैं, थोड़ा मुझे अपने बारे में बताईए, काम के बारे में बताईए, और इस काम के प मैंने कोशिश चालू किया था उच्छ 2011-12 में और उसका मैंने करीब करीब 62 किलोमेटर पर लिटर तक माइलेज बढ़ा दिया था तो वहां से मुझे यह प्रेजना मिली कि कुछ ऐसा चीज बनाएं जो मास प्रोडक्शन कर सकते हैं तो बाकी बहुत सारे लोगों को उसका फा और करीब करीब हम लोगों ने उसका 40% एमेशन उसका कम कर दिया बस इसमें अब ये टेकनोलोजी जो आपने खोजी है उसका पेटनेंट वगरे करवा लिया हाँ जी पेटन्ट हो गया ये साल में हमें पेटन्ट गरांट होके आ गया और आगे इसको बढ़ाने का क्या प्ल हम लोगों ने अभी factory चालू किया जहां पे हम air filters का manufacturing कर सकते हैं भारत सरकार की तरब से कितना grant मिला आपको 90 lakhs 90 lakhs और उससे आपका काम चल गया है अभी तो चालू हो गया है प्रोसेस में है आप कितने दोस्त मिलकर के कर रहे हैं सब हम लोग चार लोग है सब और चारों पह माइलेज बढ़ जाए पॉलिशन कम करते हैं मालेज बढ़ाते हैं तो average खर्च कितना बचता होगा सर मोटर सैकल के हम लोगों ने टेस्ट किया उसका माइलेज होता 25 km पर लीटर वह हम लोग ने बढ़ा दिया 39 km पर लीटर तो करीब करीब 14 km का फाइदा हुआ और उसमें स चालीस प्रतिशत का कार्बन एमिशन कम हो गया और जब बसेस पर किया रिजनल ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन में तो वहां पर दस प्रतिशत फ्यूल एफिशन्सी इंक्रीज हुआ और उसमें भी 35-40% एमिशन कम हो गया मयूर में जो अच्छा लगा आपसे बात करके और आपके साथियों को मेरी तरफ से बताई दीजिए कि स्कॉलिट लाइफ में खुद की जो समस्या थी उस समस्या का समाधान भी आपने खोजा और अब उस समाधान में से जो रास्ता चुना उसने परियावरण के समस्या को एड्रेस करने के लिए आपने बिड़ा उठाया और ये हमारे देश के युवाओं का ये सामर्ती है कि कोई भी बड़ी चुनावती उठा लेते हैं और रास्ते खोज रहे हैं मेरी तरफ से आपको बहुत शुक्ताम नाय हैं बहुत बहुत धन्यवार तैंक यू सर तैंक य नोकरी क्यों नहीं करना चाहते हैं नोकरी करो ना भाई अरे नोकरी में सिकुरिटी होती हैं सेलरी होती हैं जंजड़ भी कम होती हैं लेकिर आज यदि कोई अपनी कंपनी शुरू करना चाहता है तो उसके आज पास के सभी लोग बहुत उत्साइत होते हैं और इसमें उसक जौब सीकस बनने का सपना नहीं देख रहे हैं बलकि जौब क्रियेटर्स भी बन रहे हैं इससे विश्व मंच पर भारत के स्थिती और मजबुत बनेगी मेरे पैरे देश्वासियों आज मन की बात में हमने अमरित महोत्सव की बात की अमरित काल में कैसे हमारे देश्वासी नए नए संकल्पों को पुरा कर रहे हैं इसकी चर्चा की और साथ ही दिसम्बर महिने में सेना के शावरिय से जुड़े हुए अउसरों का भी जिकर किया अब आम बेड़कर की पुर्ण निति थी बाबा सहाब ने अपना पूरा जीवन देश और समाज के लिए अपने कर्तव्यों के निर्वहन के अपेक्षा करता है तो आएए हम भी संकल्प लें कि अमरूत महसों में हम कर्तव्यों को पूरी निष्ठा से निभाने का प्रयास करेंगे यही बाबा सहाब के लिए हम्यारी सच्ची स्रधान दिली होगी साथियों अब हम दिसम्बर महिने में प्रवेश कर रहे हैं स्वाभाविक है अगली मन की बात 2021 की इस वर्स की आखरी मन की बात होगी 2022 में फिर से यात्रा शुरू करेंगे और मैं हाँ आपसे धेर सारे सुझाओं की अपेक्षा करता ही रहता हूँ करता रहूंगा आप इस साल को कैसे विदा कर रहे हैं नए साल में क्या कुछ करने वाले हैं ये भी जुरूर बताईए और हाँ ये कभी मत भूलना कोरोना अभी गया नहीं है साउधानी बरतना हम सब की जिम्मेवारी है बहुत बहुत धन्यवाद